हेलो आज मैं 15 मिनट में इंस्टेंट पीजा वेस बना कर त्यार करूंगी और इसे बनाने में बहुत ही कम मेहनत लगती है और जट पर बनकर त्यार हो जाती है 15 मिनट यानी 15 मिनट तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करती हूं अगर आज की ये पीजा की रेसिप आपक इस इंस्टेंट पीजा को बनाने के लिए मैंने लिया है सूजी सूजी मोटी पतली कोई भी हो उसे मिक्सर में डाल कर एक वार चला लिए इससे क्या होगा ? कि सूजी में देखते हैं हम लोग जब उसको गुनते हैं तो थोरी से दानेदार होते हैं तो इससे दानेदार नहीं रहेंगे स्मूथ से बनकर तयार होंगे और पता नहीं चलेगा कि आपने किस्चीच का बेस दिया है बहुत अच्छा बन जाता है तो सूजी को मैंने मिक्सर बहुत अच्छी फूलेगी तो यह दोनों डालना जरूरी है अब सूजी थोड़ी सी मुलायम बनेगी तो उसे तुरह सा क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने लिया है यहां पर चावल का आटा इससे थोड़ा क्या होगा कि वह थोड़ी सी कड़ी होगी तो उसका बेस अच्छा स हो जाएगा तो मैंने यहां पर चावल का आटा ले लिया है डालना जरूरी है डालकर अच्छे से मिला लिजे अगर आप सौफ्ट इसका बेस चाहते हैं तो आटा डालने की कोई जरूरत नहीं है कि बस सूजी से ही काम चले जाएगा लेकिन अगर थोड़ा सा टाइट डो चाहिए आपको टाइट बेस चाहिए तो थोड़ा से चावल कांटा जरूर डालेगा तो मैंने डेर चमज जाला है और यहां दिखे सभी जो को मैंने अच्छे से पीस लिया है अच्छी तर से पीस लिया है पहले से थोड़ी सी यह बारी हो गई है चलिए अब अगला प्रो मिठी दही है तो पूरी एक कब इसकंढ़ खती है खटा डेस्ट नहीं आना चाहिए और यहां लोगाका अच्छे रखन चाहिए और ज्टीन को बैलेंस करने में खटा तो थोड़ा कम करने में यह एक कब उद्धे ख़ता है तो यहां पर मैंने लिया है एक कब शूजी मैंन तो उस पर ध्यान दीजिएगा और जो मैंने पानी डालने का प्रोसेस किया है उसे मैंने वीडियो कहीं पर भी कट नहीं किया है सारा पानी मैंने दिखाया जहां-जहां मैंने डाला है थोरा-थोरा करके अब इसे अच्छी तरह से फेट लेती हूँ इसमें जितने लंस बगर हो जाएगी जितनी पानी अब्जॉर्ब करनी होगी वह कर लेगी उसके बाद मैं अगला प्रोसेस करोंगी इसको घंटो छोड़ने की ज़बूरत ने क्योंकि मैंने बोला 15 मिनट में बनेगी यह पीजा तो 15 मिनट में ही बनकर तयार होगी तो तीन मिनट के लिए मैं से रि प्रोसेस्टेंसी रखोंगी ताकि जो मेरी वह बेस है बहुत अच्छी सी हलकी सी सक्त बने अब इसकोचे से फिर से फेट लेना है फेटने के यहां पर एक चीज आपको जरूर डालनी है तो आप इसे हलका बनाने के लिए बेकिंग सोडर डाल सकते हैं मैं यहां पर इनो का से ले रही हूं यहां पर पूरी मैं नहीं लोगी इसमें छोड़ा चमच से ही मैं लोड़ी ले रही हूं क्योंकि इसमें अभी और भी है आधा चमच के लगवग लेकिन मैंने लगवग एक चमच लिया पूरा भर के मैंने नहीं लिया है इसमें मैंने दो तीन चमच पानी दाल दिया बस इतना ही पानी टालूंगी मैं इनो के साथ बेकिंग सोटा डालना चाहते बेकिंग सोटा भी आदा चमज डाल सकते हैं उससे बहुत अच्छी बैटर हलकी हो जाएगी और यह फुलेगी जालीदार यह बेस बनेगी इसमें होस बनाने की कोई जरूरत नहीं पड तरह से त्यार हो गई अब बनाने के प्रोसेस के तरफ चली जाए और यहां देखिए कितनी अच्छी थोड़ी सी फटी फटी सी लगड़ी है वतलब बहुत अच्छी जालीदार यह बैटर बन गई है अब इस पिजा को टेस्टी बनाने के लिए मैंने लिया पैन में डाल तोड़ी सी बटर आप यहां पर घी भी ढाल सकते हैं पुड़ी तरह से कोई दिकत नहीं है घी या बटर का यूज जरूर करें रिफाइन का यूज ना करें इन दोनों से टेस्ट बहुत अच्छा जागा तो मैंने डालाए बटर बटर को हलका गर्म होने के लिए रख दिय तो मैंने जितना बटर त्यार किया था उसमें मेरी दो बहुत ही प्यारे से यहां पर बन जाएंगे पिजा बेस तो मैंने दो ही बनाया है आधा आधा मैंने बाट लिया है पैन को मैंने अभी लो फ्लेम पर रखा हुआ है पूड़े में फैला देती हूं एक बराबर सी ले प्रोसेस करूंगी तो कुछ टाम के लिए मैं इसे ढख देती हूं बहुत जादा टाम नहीं लगे हैं कि मात दो मिनट के लिए मैंने ढखा था इसे और यहां देखिए अच्छे से ड्राई हो गई है अब क्या करना है कि दूसरे साइड भी थोड़ी सी बटर लगा लेनी है और इसको पलट देना है ताकि दोनों तरफ बटर का टिश्क बहुत अच्छे से आ जाए तो मैंने क्या किया कि यहां पर थाली में निकाला है अब इस पर तुरह से बटर डाल देती हूं और डाल कर और इसके ऊपर मैंने जो बेस त्यार किया उसे मैं पलट दूंगी तो मै इस पर लगाऊंगी सॉसे से वटी है तो से मैं लगा younger था था तूड़ा से मेरे पास है तो इसके मैं डालंगी तुमैटो सॉस का पौच है इसके अपर मैं डालूंगी पीजा सॉस से जवान सॉस पीजा सॉस बिजा सकते हैं अपने कोडिंग जो अच्छा लगता हो ठिश् पूटे में ले लिया है कोइंटीधि अपने कोड़िंग कम जादा करके ले सकते है मैं ने फूरा इछ trai मैं अच्छी लग लगाँने में कान्स टाल सकते हैं यकोडिंगa पयास करकेक आप अपने लगा कर पनीर और थोड़ा सा इस पर पिजा सिजलिंग होता है वो डाल दीजे प्लस इस पर थोड़ा सा मोजरेला डाल दीजे बस उतना इसका टेश्ट काफी अच्छा जाता है तो तो इसी टॉपिंग रहती है तो मैंने सभी सब्जियों को चकोड लगवा गया ट्रेंगल म और इगेनो और चिली फ्लक्स की वैसी इसका मैंने बेस में नमक डाला था अगर आप यहां पर चाहे तो हलकी सी नमक भी स्प्रिंगल कर सकते हैं तेस्ट आने के लिए तो फ्रेंट्स यहां पर यह मेडी पूरी अच्छे से टॉपिंग तयार हो गया है साड़ सार से जो थ जल्दी-पक घलती है और इसमें एक सौप्टनेस मनी जल्दी राती है और जिस्तने चीज छीने चीजे आपको चल्का पानी ड़लना है इसमें जो पांचा जल्दी पकनगे प्लस इस जित्व को रहता बहुत ही भी प्यारा सा ब्राउन इरकर ह《याद रखिगा» लिए बेक मेरी थोड़ी सी बच गई थी तो उस पीज़ा को मैंने दूसरे फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया है इस पैन में मैंने फिर से वही प्रोसेस किया बटर में लगाऊंगी बटर के उपर मैं बैटर डालूँगी एक तरफ से शेख लोगी इसका बेस थोरा सा अलग दूगी जो मैं इसमें टॉपिंग करूँगी न वह थोरा सा अलग दूगी तो बस मैंने बटर ले लिया पुड़े में फैला ले रही हूं बैटर डालके इसे उसी तरह से ढख कर पकने दूगी और यहां देखिए एक साइट से अच्छे से पक गई है उपर के लेर जब ड्राई हो प्रश को में जाली नहीं दिखाई थी तो यह हमने साड़ी से जालीयां बनि इंवी है बहुत हलकी है मतलब पूड़ा यह पूरा जाली दार यह बनिती देख को और हुआ और इस बेस को देख कर आंदाज है कि बहुत रफोसिंबारी बेस की में लगा कि पीजा नहीं सॉस क लेकिन पनीर पीजा में होना चाहिए, उसके बाद मैंने थोड़ा सा मोजरेला चीज डाल दिया है, पुड़े में अच्छे से, और साइड साइड से जो प्लेट में गिरी हुई थी, पैन में उसको मैंने इसके उपर डाल दिया, अब इसके उपर उसी तरसे सब टॉपिंग क और मेरी पीजा बनकर तयार हो जाएगी, तो दूसरी पीजा को मैंने पकने के लिए रख दिया, तब तक मैंने जो तयारी करी थी, ये पहले वाली मेरी पीजा पक कर तयार हो गए थी, तो मैंने लिया, और इसे डाल दिया, चॉपिंग बोड पर मैंने की कटिंग, और ये म तो बनता है अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे साथी बेल आइकन दबा दे और बहुत सारे दोस्तों में सेयर करना ना भूले चली फ्रेंड्स मैं इस पीजा कर लेती हूं मजा आप भी बनाईए बिल्कुल मेरी तरह से काफी टेश्टी बनती है बिलीव में तो चली फ्रेंड्स फिर मिलती हूं इसी तरह नहीं नहीं डेस्पीच के साथ नहीं नहीं ब्रेकफास्ट के साथ आप लोग इस तरह हसते रहे हैं मुसकुराते रहे हैं जय मातादी दोस्तों ठैक्स वर वाचिंग